जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन Navy MR और एसएसआर के रिजल्ट को लेकर कि रिजल्ट जो है कब आने वाला है। और आप लोग को मैं क्लियर कर दूं मेरे भाई कि आप लोग को मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कहता है कि 30 डेज़ के अंदर अंदर आप लोग का रिजल्ट जो है जारी कर देना चाहिए, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं आया। इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, ठीक है। और पिछले बार रिजल्ट कब आया था, पिछले बार की बात करते हैं तो पिछले बार 45 डेज़ के आ, मतलब कि बाद रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिला था, या बोल सकते हैं कि 45वां दिन रिजल्ट देखने को मिला था। कब से? तो एग्जाम डेट से, ठीक है। तो अगर पिछले बार की अपेक्षा भी देखें तो अभी 30 डेज हो रहा है, अभी 15 दिन और बाकी है रिजल्ट को लेकर अगर पिछले बार की देखा जाए तो। और नेवी बस बोलता है कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि 30 डेज के अंदर अंदर आप लोगों को रिजल्ट दे दे देंगे, लेकिन नेवी बहुत कम है इधर जो दिया, पहले देता था लेकिन इधर अभी नहीं दे रहा है। तो अगर इस अनुसार से देखा जाए तो रिजल्ट हो सकता है कि आज शाम तक देखने को मिल जाए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के तहत, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं कि आज शाम को आप लोगों को रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो फिर रिजल्ट कब देखने को मिलेगा सर, वो बता दीजिए। देखिए रिजल्ट डिले होने का एक कारण हो सकता है मेरे भाई 15 अगस्त। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी 15 अगस्त है, अभी बहुत सारे परेड वेरेड चल रहे होंगे भाई दिल्ली परेड के लिए, और बहुत सारे अपने जो भी कैंपस होंगे उसके अंदर के लिए। तो यहाँ पे होंगे होंगे कि 15 अगस्त को लेकर वो उनका शेड्यूल थोड़ा बिजी होगा, तो उन सभी चीज़ पे फोकस होगा, तो रिजल्ट जो है इनके कारण वो रिलीज ना कर रहे हों, ठीक है, पहला रीज़न। दूसरा हो सकता है यहाँ पर कि आप लोग देख लो मेरे भाई कि आ, हर बार डिले होता है, ठीक है, तो इस बार ही शायद से डिले करें तो ये हो सकता है 45 डेज जाए। तो रिजल्ट जो है इस बार आज तो नहीं देखने को मिलेगा, तो फिर कब देखने को मिलेगा? आप लोग को वेट करना चाहिए मेरे भाई 15 अगस्त के बाद। 15 अगस्त के बाद ही आप लोग को रिजल्ट देखने को मिलेगा, इससे पहले बहुत कम चांसेस है कि आप लोग को रिजल्ट देखने को मिल सकता है, ठीक है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी बिजी होंगे तो वो 15 अगस्त के बाद ही शायद से रिजल्ट जारी करे, ठीक है। हो सकता है कि 20 अगस्त तक आप लोग को रिजल्ट जो है इंडियन Navy एमआर और एसएसआर का दोस्तों जारी हो जाए, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ये हो गया रिजल्ट को लेकर कि रिजल्ट कब आने वाला है, विथ फैक्ट आप लोग को मैंने बता दिया, ठीक है। दूसरा चीज़ हम लोग बात करते हैं मेरे भाई कि आ, आ, दूसरा चीज़ है ये कि कट ऑफ कितना जा सकता है सर। कट ऑफ को लेकर थोड़ा मतलब कि डाउट क्लियर कीजिए, ठीक है। और मैं बोलूँगा मेरे भाई कि जिनको लग रहा है इतना कट ऑफ बन रहा है उनको फेज़ टू का तैयारी करना चाहिए, रिजल्ट का मतलब वेट नहीं करना चाहिए। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि भाई फेज़ टू बहुत टफ हो जाते हैं मेरे भाई, बहुत ज़्यादा टफ, क्योंकि फेज़ टू में बहुत सारे बच्चे आउट भी होते हैं। इस बात को याद रखिएगा, क्यों? क्योंकि कट ऑफ सीधा एक गुना से लेकर सीधा दो गुना हो जाएगा हो जाएगा फेज टू के अंदर, ठीक है। यानी कि फेज वन में अगर 20 गया है तो सीधा इसका 40 हो जाता है फेज टू में। तो अगर इस तरह की तैयारी नहीं है तो फिर तो आउट हो जाओगे ना। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोगों को फेज टू की तैयारी प्रॉपर तरीके से शुरू कर देना चाहिए। मैं अभी आपको बताता हूँ कट ऑफ क्या जा सकता है। बात करेंगे एमआर के लिए। बहुत ऐसे बच्चे हैं, बहुत ऐसे ज्ञानी हैं जिनको लगता है मेरे भाई कि कट ऑफ बहुत कम जाने वाले हैं। देखो कट ऑफ का खेल पिछले बार नेवी ने गड़बड़ किया था, मैं हर बार से बोलते आ रहा हूँ।
और इस बार भी मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि कट ऑफ इस बार नेवी बहुत अच्छे तरीके से तरीके से तैयार करेगा, इसलिए डिले भी कर रहा है, ठीक है। तो कट ऑफ जो इस बार हाई जाएगा, पिछले बार जैसे सोच लिया कि 10 नंबर पे एमआर का कट ऑफ चला गया था, एसएसआर का कहीं 22 नंबर गया है तो कहीं 18 नंबर गया है तो हो जाए, तो इस बार उम्मीद मत रखना, मैं पहले ही बता रहा हूँ कट ऑफ हाई लगेंगे। अब इतना भी हाई नहीं क्योंकि पेपर भी मॉडरेट लेवल के थे, ऐसा नहीं बोलेंगे कि पेपर पूरा ईजी थे, लेकिन इतना हम कह सकते हैं मेरे भाई कि इजी पेपर नहीं थे, फिर भी जो है मॉडरेट लेवल के भी थे, लेकिन कट ऑफ पिछले बार की अपेक्षा इस बार हाई होंगे, ठीक है। दूसरा बात मन में चला हुआ वैकेंसी ज़्यादा है, इसमें दो वैकेंसी ऐड किए गए हैं, तो ये मत रखना कि वैकेंसी ज़्यादा है, वैकेंसी सेम उतना ही है। अब हम थोड़ा बात कर लेते हैं यहाँ पर कट ऑफ कितना जा सकता है एमआर का। देखो हर स्टेट का कट ऑफ अलग जाएगा। अगर ऐसे हम बात करते हैं मेरे भाई तो कट ऑफ को लेकर, तो ऑलरेडी मैंने एक पूरा स्टेट वाइज कट ऑफ मैंने तैयार करके एक वीडियोज़ बना रखा है, लिंक आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके देख लेना। दूसरा अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि ऐसे कितना जा सकता है, एक बताओ। देखो हर स्टेट का अलग, जैसे नॉर्थ ईस्ट वालों का भाई बहुत कम कट ऑफ लगेंगे, जैसे यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि 20 से 22 नंबर पे शायद से बन जाए, ठीक है। वही एमआर में हो गया मेरे भाई, हरियाणा हो गया, राजस्थान, बिहार, यूपी, इन सब स्टेट में कम से कम आप लोगों को कम से कम 27 से 30 के बीच में कम से कम करना होगा फर्स्ट स्टेज में, क्योंकि फर्स्ट स्टेज के कट ऑफ कम जाते हैं, तो इसलिए बोला इतना है तो उम्मीद रख सकते हो और आप लोग को तैयारी करना चाहिए। एक नॉर्मल हम बोले 30 नंबर है तो आप लोग फेज टू की तैयारी शुरू कर दो। और एसएसआर के अंदर में भी सेम वही कैटेगरी है कि नॉर्थ ईस्ट वालों का कम जाएगा मेरे भाई, वही 22, 23, 24, 25, लेकिन वही अदर स्टेट वाले कम से कम 30 से 33 के बीच में, ठीक है, या 33 से 35 के बीच में, इतना है तो आराम से फर्स्ट स्टेज क्लियर हो जाएगा। इससे भी कम जा सकते हैं, मैं एक अनुमान बता रहा हूँ, हो सकता है 25 भी जाए, ठीक है, क्योंकि पिछले बार का कटअप मैंने ऑलरेडी वो उसमें बताया है, कौन से जो पूरा डिटेल वाले स्टेट में मैंने एक एक चीज़ को बताया उस वाले में, ठीक है, तो उसमें देख सकते हो कम से कम तीस भी नंबर है ना, तो आप लोग क्या कर दो, मतलब कि एसएसआर में भी आप लोग तैयारी शुरू कर दो फेज टू के लिए, और आप लोग का जो सपना है मतलब कि नेवी ज्वाइन करने का वो पूरा हो जाएगा। कैसे? जब आप लोग का पढ़ाई के साथ फिजिकल भी टाइट होगा तो, ठीक है। तो मैं बोलूँगा कि फिजिकल की भी आप लोग तैयारी करो। नेक्स्ट वीडियोज़ में आप लोगों को मैं ये भी बताऊंगा कि आप लोग का फेज टू कब से शुरू होने वाला है, फिजिकल में क्या क्या होते हैं मेरे भाई, पहले एग्जाम होगा या पहले फिजिकल वो लेते हैं, सब कुछ क्लियर करके आप लोग बताऊंगा। उसके लिए कुछ नहीं करना है, आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना है। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, ठीक है। और फटाफट ज्वाइन हो जाएगा, हर अपडेट नोटिफिकेशन स्टडी मटेरियल आप लोग सबसे पहले देखने को मिलता है। और कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछो बेझिझक होके, और आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ यार, आप लोग मतलब सपोर्ट नहीं मिल रहा है जो चैनल पे मिलना चाहिए था, ठीक है। इतने बंदे देखते हो लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हो, शेयर नहीं करते हो, तो कुछ पैसा वैसा लगता नहीं है। इतना अच्छा इन्फॉर्मेटिव आप लोगों को जानकारी देता हूँ, तो आप लोग थोड़ा सपोर्ट दिखाओ, इस वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और कमेंट भर दो, ठीक है, कमेंट भर दो, जितना कमेंट करना है ना कमेंट करो, ठीक है, सबका रिप्लाई दूंगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।